नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Namo technician fitter master में। तो फ्रेंड्स, पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था Screw Thread के बारे में। आज हम लोग स्क्रू थ्रेड्स के जो टाइप्स होते हैं, जो फॉर्म्स होते हैं, उसके बारे में जानेंगे। तो Screw Thread का मेनली दो टाइप्स होता है, एक हमारा square thread और दूसरा भी थ्रेड। तो आज हम लोग square thread को डिस्कस करने वाले हैं। तो square thread में आप देखेंगे बहुत सारे टाइप्स का थ्रेड होता है, तो एक एक थ्रेड को हम लोग पूरे डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि Screw Thread का जो टाइप है square thread, इसको square thread क्यों कहा जाता है? क्योंकि थ्रेड का जो शेप होता है स्क्वायर जैसा होता है, जिस कारण से इसको square thread कहा गया है। क्लियर? तो square thread में आप देखेंगे जो एच है, ठीक है, एच हमारा है डेप्थ, ठीक है, थ्रेड का डेप्थ को एच से डिनोट किया गया है। सी हमारा दो थ्रेड के बीच का जो स्पेस है उसको सी से डिनोट किया गया है, और एफ जो हमारा होता है ये थ्रेड का विड्थ को डिनोट करता है। क्लियर? तो यहाँ पर आप देखेंगे जो डेप्थ होता है, डेप्थ और जो हमारा थ्रेड का विड्थ है और जो दो थ्रेड के बीच का स्पेस है सी, तीनों यहाँ पर हमारा पिच का आधा होता है। तो आजकल इस तरह के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा थ्रेड में पिच का आधा डेप्थ होता है या पिच का आधा थ्रेड का विड्थ होता है। तो इस तरह से भी आजकल क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो इस सब को जानना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो square thread का यूज कहाँ पे किया जाता है? तो square thread का यूज किया जाता है feed mechanism of machine tools. जो मशीन टूल का फीड मैकेनिज्म होता है उसमें यूज किया जाता है। स्क्रू जैक में इसका यूज किया जाता है, फ्लाई प्रेस में यूज किया जाता है और वाइस स्पिंडल में भी इसका यूज किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे नकल थ्रेड के बारे में। तो नकल थ्रेड क्या होता है? नकल थ्रेड square thread का ही मॉडिफाइड फॉर्म होता है। इसमें क्या होता है, देखिए इसमें जो क्रेस्ट होता है, रूट होता है, ये राउंडेड होता है। क्लियर? तो इसमें आप देखेंगे जो हाइट होता है यानी जो डेप्थ होता है वो पिच का आधा होता है। जैसा हमारा square thread में था उसी तरह हमारा इसमें भी डेप्थ पिच का आधा होगा और जो रेडियस होगा वो 0.25 इंटू पी यानी पिच का वन चौथाई। क्लियर? तो इसका यूज कहाँ पे किया जाता है? इसका ज़्यादातर यूज रेलवे कपलिंग में किया जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे एक्मी थ्रेड के बारे में। तो एक्मी थ्रेड का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका एंगल, तो इससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो एंगल इसका होता है two nine twenty nine degree, ठीक है, ट्वेंटी नाइन डिग्री होता है। इसमें आप देखेंगे जो एच, ठीक है, डेप्थ दिया हुआ है zero point five into pitch plus zero point five इसमें ऐड किया जाता है।
एफ यहाँ पर आप देखेंगे zero point three seven zero seven, यानी हमारा जो थ्रेड का विड्थ है इंटू पिच, ठीक है, zero point three seven zero seven into pitch. और यहाँ पर सी हमारा होता है एफ के इक्वल अगर हमारा डेप्थ मिनिमम रहेगा, और अगर हमारा डेप्थ मैक्सिमम रहेगा तो यहाँ पर सी हो जाएगा हमारा F minus zero point one three, ठीक है। तो जो हमारा एक्मी थ्रेड होता है इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, जब हमें इजी इंगेजमेंट और डिसएंगेजमेंट करना हो, यानी बार बार हमें इंगेजमेंट डिसएंगेजमेंट करना हो तो वहाँ पर एक्मी थ्रेड का यूज किया जाता है। ये ट्रेपेजोइड थ्रेड का ही एक टाइप होता है, ठीक है। तो इसमें भी सेम चीज़ है, लेकिन हमारा जो ट्रेपेजोइड थ्रेड होता है इसका आप देखेंगे इसका एंगल यहाँ पर आप 30 डिग्री देख सकते हैं, ठीक है। इसका एंगल कितना होता है, इसका एंगल होता है 29 डिग्री। तो ट्रेपेजोइड थ्रेड का यूज जहाँ पर इजी इंगेजमेंट और डिसएंगेजमेंट करना हो तो वहाँ पे किया जाता है। तो ज़्यादातर आप देखेंगे जो एक्मी थ्रेड हमारा होता है ये लेड स्क्रू ऑफ लेथ में, जो लेथ का लेड स्क्रू होता है उसमें एक्मी थ्रेड प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट थ्रेड हम लोग देखेंगे सो टूथ थ्रेड, ठीक है। तो सो टूथ थ्रेड क्या होता है, देखिए सो टूथ थ्रेड सेम होता है बटरेस थ्रेड के, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें खाली एंगल में डिफरेंस होता है। इसमें आप एंगल देखेंगे वन फ्लेंक का एंगल होता है थ्री डिग्री और वन फ्लेंक का एंगल होता है थर्टी डिग्री, ठीक है। तो इसका बटरेस थ्रेड का यूज कहाँ पे किया जाता है, जहाँ पे हमें प्रेशर को, प्रेशर जहाँ पर हमारा एक ही डायरेक्शन में एक्ट करता है, ठीक है। प्रेशर जहाँ हमारा एक ही डायरेक्शन में एक्ट करता है तो वहाँ पे हम लोग बटरेस थ्रेड का यूज करते हैं और सो टूथ थ्रेड का भी यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो एंगल होता है ये 45 डिग्री होता है, और जो बटरेस थ्रेड होता है इसका जो स्ट्रेंथ होता है थ्रेड का वो भी थ्रेड के इक्वल होता है, यानी भी थ्रेड और बटरेस थ्रेड का जो स्ट्रेंथ होता है ये सेम होता है, ठीक है। तो इससे भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसमें आप देखेंगे इसका जो डेप्थ होता है zero point seven five into pitch होता है। तो इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, इसका यूज कारपेंटर्स कारपेंटर्स वाइस में भी किया जाता है, क्विक रिलीज वाइस में भी किया जाता है, और आजकल बेंच वाइस में भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यही था square thread के बारे में, स्क्वायर थ्रेड्स के टाइप्स के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग भी थ्रेड को पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छा लगा और कुछ भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ भाई को सपोर्ट करने के लिए शेयर भी करिए, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।